Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 21 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस। ये वर्कशीट 11 दिसंबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet chapter 5 history when people ripple from the eye of people. Source 1, the list of 84 rules given here are expert from the books Majha Pravas written by Vishnu Bhat Godse, a Brahman from a village in Maharashtra. देखो क्या कहा जा रहा है कि ये एक म-, महाप्रवास बुक में से विष्णु भट्ट गोडसे द्वारा ब्राह्मण थे जो महाराष्ट्र में रहते थे, उनकी बुक में से ये लिया गया है। He and his uncle had set out the attend a yajna being organized in Mathura. वो क्या कह रहे हैं कि वो और उनके अंकल कहाँ जा रहे थे, यज्ञ के लिए जा रहे थे, याजना के लिए जा रहे थे, टू ऑर्गेनाइज इन मथुरा, जो कि मथुरा में था। Vishnu Bhatt write that they meet some sepoy on the way who told them that they should not proceed on the journey. Vishnu Bhatt कहते हैं कि उन्होंने लिखा है कि वो जब रास्ते में जा रहे थे तो कुछ सिपाही, कुछ सिपाही उन्हें मिले थे जो उन्होंने उसे कहा कि आप लोग अपनी जर्नी को यहाँ पे प्रोसीड मत कीजिए, आगे मत जाइए, because a massive upheaval was going to break out 3 days in spoil set. वो क्या कह रहे हैं कि क्योंकि अभी इन 3 दिनों में, आने वाले 3 दिनों में कुछ बहुत दुर्घटना, मतलब कुछ घट, घटने वाला है ऐसा जो क्या है बहुत अनहैप्पी है, जो कि बहुत अच्छा नहीं है। The sepoy said the English were determined the to wipe out the religion of the Hindu and the Muslim. वो कह रहे थे कि इंग्लिश जो लोग हैं, जो अंग्रेजों का शासन चल रहा था, तो कहते हैं जो अंग्रेज हैं वो क्या कर रहे हैं, वाइप आउट करने वाले हैं हिंदू और मुस्लिम के जो रिलीजन है उनको क्या करने वाले हैं, वाइप आउट करने वाले हैं, उनको नष्ट करने वाले हैं। They had made a list of 84 rule and announced these in a gathering of a big king and princess in Calcutta. उन्होंने 84 रूल्स की एक लिस्ट बना दी है, 84 रूल्स की क्या बना दी है, एक लिस्ट बना दी है, और उन्होंने इसको अनाउंस भी कर दिया है all big king and princess के सामने इन कलकत्ता में। They said that the king refused to accept this rule and warned that English to dire consequences and massive upheaval if these are implemented. वो कहते हैं अब जब राजाओं को, जो किंग थे उनको इस बारे में पता चला तो वो उन्होंने इसको रिफ्यूज़ कर दिया। उन्होंने जो ये 84 रूल्स की जो लिस्ट बनाई गई थी उनको उन्होंने क्या कर दिया, रिफ्यूज़ कर दिया, उनको एक्सेप्ट, एक्सेप्ट नहीं किया है। और उन्होंने कहा कि अगर वो इस चीज़ को आगे, उन्होंने अंग्रेजों को वार्न किया है, जो ब्रिटिश है उनको क्या किया है, वार्न किया है कि अगर वो इस रूल को फॉलो करवाते हैं, इसको मनवाते हैं, इंप्लीमेंट करवाते हैं, तो इसके लिए बहुत भारी कीमत उनको चुकानी होगी। That the king are return to the capital and great anger. इस और ये कहकर जो किंग थे वो बहुत गुस्से में अपने कैपिटल पर चले गए हैं।
All the big people began making plan. अब जितने भी पीपल हैं वो क्या करने लगे हैं, इसके लिए प्लान बनाने लगे हैं, नए नए कुछ सोचने लगे हैं कि कैसे इसे हमें, हम इस सभी जो लोग थे वो वाइप आउट नहीं करना चाहते थे, अपना जो रिलीजन है हिंदू या हो चाहे मुसलमान हो, वो अपने धर्म को नष्ट नहीं करना देना चाहते हैं, इसलिए वो अपने प्लान बनाने लगे। A date was fixed for the war of religion and secret plan and had been circulated from the cantonment in the Meerut by letter as sent by the different cantonments. देखो क्या कहा जा रहा है कि सब लोगों ने अपने अपने प्लान बनाने शुरू कर दिए और इसके साथ एक डेट फिक्स कर दी गई है जो क्या करेगी, वॉर ऑफ रिलीजन, जो कि धर्म युद्ध की एक डेट फिक्स कर दी गई है और इसके साथ सीक्रेट प्लान भी बनाए जा रहे हैं जो क्या कर रहे हैं, जो मेरठ में तो बन चुका है, ऐसी योजनाएँ उन्होंने बना ली है जिससे वो आगे भी डिफरेंट डिफरेंट जो छावनियाँ जिसके कहेंगे हम, छावनियों में भेजी जा रही है। अब देखते हैं नेक्स्ट, ये तो दिया गया है बेटा एक आपको सोर्स, नेक्स्ट सोर्स देखते हैं क्या दिया गया है। There was soon excitement in every regiment. देखो क्या कहा जा रहा है कि हर तरफ अब आक्रोश की जो मतलब शुरू हो चुका था, अब तरफ धीरे धीरे सब तरफ आग लगनी शुरू हो गई थी, लोगों को अपना स्वराज चाहिए था, अपना धर्म, अपने धर्म को बचाने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए सब जगह धीरे धीरे सब शुरू हो चुकी थी। Another account we have from those days that the memories of the Subedar Sitaram Pandey, who was recruited in the 1812 as a sepoy in the Bengal Native Army and retired in 1860. देखो अब अदर स्टोरी सुनाई जा रही है सूबेदार सीताराम पांडे की, जो रिक्रूटमेंट हुए थे 1812 में sepoy in the Bengal native army, Bengal native army में एज ए सिपाही वो उन सिपाही उन्हें क्या किया गया था, उन्हें नियुक्त किया गया था, रिक्रूटमेंट किया गया था और उसके बाद 1860 में वो रिटायर हो गए। He help the British press and the revolution throughout his own son was a rebel. अब वो क्या करते थे, जो ब्रिटिश थे उनके जितने भी विद्रोही थे उनसे उनको क्या करते थे, हेल्प करते थे, उनसे सप्रेस होने से उनको मतलब उनको आ, इस अंग्रेजों का ही वो साथ देते थे, ब्रिटिश का ही वो क्या करते थे, साथ देते थे। जबकि जो उनका खुद का बॉय था, जो उनका खुद का सन था, वो क्या था, रिबल था, वो खुद एक विद्रोही था, उस वो भी क्या था, क्रांतिकारी था। Was killed by the British in the front of his eyes. और इसके अलावा मतलब खुद क्या था, एक उनका जो बेटा था वो क्या था, सन क्या था, ब्रिटिश के विद्रोह में था और उसको उसी को ही, उनके बेटे को ही उनकी आंखों के सामने, सूबेदार सीताराम पांडे की आंखों के सामने ब्रिटिश ने किल कर दिया था। On retirement he was produced by his commanding officer Norgate to write his memory. जब वो रिटायर हुए तो उसके बाद उनके कमांडर ऑफिसर थे नॉर्गेटो, उन्होंने उनकी मेमोरीज लिखने के लिए उन्हें प्रेरित किया कि भाई आप भी अपनी मेमोरीज लिखिए। He complete his written in 1816 Awadhi. उन्होंने अपनी जो मेमोरीज थी, जो संस्मरण जिसे कहते हैं, उसको 1860 में कंप्लीट किया in Awadhi. And Norgate translated in English and had it published under the title from Sepoy to Subedar. और नॉर्गेटो ने उसको English में ट्रांसलेट किया। उन्होंने कौन सी लैंग्वेज में लिखा था, सूबेदार सीताराम पांडे ने अवधी में लिखा था, जिसको नॉर्गेट ट्रांसलेट किया था, English में ट्रांसलेट किया था और इसके साथ उसको टाइटल क्या दिया था, फ्रॉम सिपोय टू सूबेदार। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा गया है बेटा।
Here is expected from the what Sitaram Pandey wrote. उन वो कह रहे हैं कि उन्होंने क्या लिखा, देखो, it is my humble opinion that the sneezing of the Awadh fill the mind of the sepoy with the distrust and let them to the plot against the government. अब देखो, हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि जो अवध पर जो ब्रिटिश ने अपना कब्जा क्या किया था, ज़बरदस्ती किया था, वहाँ के जो नवाब थे उसको हटा दिया था, जबकि वहाँ की जो जनता थी वो इसके लिए उनके हित में नहीं थी, जनता नहीं चाहती थी कि उसको हटाया जाए, लेकिन उन्होंने क्या किया था, इसको उनको हटाकर खुद कहा कि ये जो जो रूल कर रहे हैं ये क्या है, अनफेयर है, इसलिए उन्होंने मतलब जानबूझकर उनको हटा दिया था, जिससे वहाँ की जो जनता थी, जो सिपाही थे वो क्या थे, खुश नहीं थे। तो वही वहीं से शुरू होती है। देखिए, sneezing of the Awadh filled the mind of sepoy with the distrust and led them the plot against the government. और उससे अनखुश होकर, अनहैप्पी होकर उन्होंने क्या किया, जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट उन्होंने क्या शुरू कर दिया था, उन्होंने इसके विद्रोह शुरू कर दिया था। अंदर ही अंदर क्या करता था, सब उनसे अनहैप्पी थे और उन्होंने इसके लिए विद्रोह शुरू कर दिया था। Against of the Nawab of the Awadh and also the king of the Delhi were sent the all over India to discover the temper of the army. अब इसके लिए अगेंस्ट ऑफ द नवाब, जो एजेंट ऑफ द नवाब, नवाब के जो एजेंट थे, अवध के नवाब के जो एजेंट थे और जो किंग दिल्ली किंग के जो एजेंट थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने लोगों को भेजना शुरू कर दिया, जिससे कि क्या हो कि अंदर की जो खबर है वो उनको मिल सके कि कैसे हम आज़ादी पा सकते हैं। They work upon the feeling of the sepoy and telling them the how the treacherous Horsley and the foreigner had behave toward the king. अब उन्होंने लोगों को बताना शुरू किया कि कैसे, मतलब जो देखो सिपाही तो जो सिपाही थे वो तो पहले ही इससे खुश नहीं थे कि उनके राजा को हटा दिया गया था, उनके मन में तो वैसे ही थोड़ा तकलीफ थी। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने और उनको भड़काना शुरू कर दिया कि तुम्हारे जो किंग थे उनके साथ में कैसा बिहेव किया गया फॉरनर ने। They invented ten thousand line and promises to the producers the soldiers to to mutiny and the turn against their master. और उन्होंने उन जो सिपाही थे, जो उनके मालिक थे, उन्हीं के अगेंस्ट उनको क्या कर दिया, भड़का दिया। The English with the object of the restoring the emperor of Delhi to the throne. They maintain that this was the wholly within the army power if the soldier would only act together, do as they work advisedly. अब देखो वो क्या चाह रहे थे, जो नवाब थे और वो सब क्या चाह रहे थे कि कैसे ना कैसे यहाँ के जो सिपाही है, जो जो यहाँ के सिपाही हैं वो क्या हो जाए, उनके उनके अंडर आ जाए, मतलब कि वो उनकी बात को सुने, उनकी एडवाइस को सुने। और उनका मेन क्या था कि जो ब्रिटिश है इनको यहाँ से हटा दिया जाए। It is chance that the, about this time the Sankaran sent particles of the men from each regiment of the different garrison from the instru- instruction in the use of the new rifle. अब यहाँ पे एक बात और खड़ी हो गई कि जो राइफल यूज़ कर रहे थे वहाँ पे जो ब्रिटिश के ब्रिटिश के अंदर जितने भी जो सिपाही थे, जो राइफल यूज़ कर रहे थे वहाँ से भी एक बात हो रही है कि जी ये जो ये राइफल है इसमें क्या है, इसमें पिग पिग और काव की क्या फैट को यूज़ किया गया है। These men perform the new drill from the some time until a report got about by the some means of the other. अब जैसे ही लोगों को ये बात पता चली तो वहाँ जो लोग थे उन्होंने क्या किया, इस बात को और हवा देनी शुरू कर दी और लोगों तक पहुँचानी शुरू कर दी कि सब लोगों तक ये बात पहुँचे। That the cartridge used these the new rifle were greased with a fat of cow and pigs. जो ये राइफल बनी हुई है वो किससे बनी हुई है, fat of cow and pigs से। The man from the regiment wrote of the other in the regiment telling that the about his and there was soon excitement in very regiment. मतलब क्या कह रहे हैं कि जल्द ही क्या हुआ लोगों में, जैसे जैसे उन्होंने इसकी इस खबर को आग की तरह फैला दिया कि एक के कान में बात आई तो दूसरे ने और भी कि जो जो अंग्रेज़ है या जो ब्रिटिश सरकार है उन्होंने क्या, ब्रिटिश जो गवर्नमेंट है उसने कभी भी हमारे बारे में सोचा नहीं है, वो क्या कर रहे हैं, हमें और परेशान करने की कोशिश कर रहे हैं। Some men pointed out the forty, forty year service nothing had even been done by the sarkar in the insulting their religion. वो कुछ, कुछ उनके फेवर में थे, कुछ जो ब्रिटिश, कुछ ऐसे सिपाही थे या वो वहाँ के लोग थे जो क्या थे, जो ब्रिटिश के फेवर में थे, उन्होंने कहा कि अभी तक फोर्टी ईयर हो चुके हैं बट कभी भी जो गवर्नमेंट है या जो सरकार है उन्होंने उनके रिलीजन को इंसल्ट नहीं किया है। But as I have already mention the sepoy mind had been flamed by the sneezer of the Awadh. अब क्योंकि हम यहाँ पह-, ये पहले भी बता चुके हैं कि देखो क्या हुआ था, जब स्नीजिंग कर लिया गया था, अवध पर कब्जा कर लिया था, तो जो सिपाही थे उनका माइंड तो पहले से ही क्या था, गवर्नमेंट के अगेंस्ट हो चुका था। Interested parties were quickly to point out that the great aim in the England was the turn us all Christians and they have therefore introduced the cartridge in the order of the being this about this since both Mohammedans and the Hindus. अब देखो यहाँ पे क्या बात हुई, अब जब एक बात उड़ती है तो उसके साथ साथ में और बहुत सी बातें उड़ने लग जाती है। तो लोगों ने क्या क्या ऐसी बात भी उड़ानी शुरू कर दी कि जो इंग्लिश जो है, ये जो ब्रिटिश है, ये सबको क्या बना देना चाहते हैं, क्रिश्चियंस बना देना चाहते हैं, जितने भी लोग हैं सबको क्या कर देना चाहते हैं, क्रिश्चियन बना देना चाहते हैं। और बोथ मोहम्मडन एंड हिंदू, हिंदू जितने भी यहाँ पर है उनको सबको क्या कर देना चाहते हैं, उनको उनका जो रिलीजन है उसको कन्वर्ट कर देंगे और यहाँ पे किसी हिंदू और मुस्लिम को नहीं रहने देंगे। Would be defected in using it. The, the Colonel Sahib was the opinion that the excitement which have been could not fail to see would pass off it has done before and recommended me to go to my home. अब वहाँ के जो कमांडर थे, जो कॉलोनेबल साहिब थे, उन्होंने कहा, जब उन तक ये बात पहुँची तो यहाँ पे बता रहे हैं जो सूबेदार थे उन्होंने कहा कि भाई तुम लोग टेंशन मत लो, जो यहाँ के जो वहाँ थे साहिब थे, कोलोनल साहिल थे, उन्होंने कहा कि भाई तुम टेंशन मत लो, कोई बात नहीं, तुम अपने घर जाओ। ये जो मतलब लोगों के अंदर बात आई है, जो ये यहाँ पे हम बताई गई है बेटा बात की फैट जो राइफल बनी हुई है काओ के फैट की या पिग के फैट की बनी है, तो ये कुछ टाइम के लिए उठेगी, उसके बाद में क्या हो जाएगी, शांत हो जाएगी, लोग पास आउट भूल जाएंगे इसको कि कोई बात नहीं, तुम इतनी टेंशन मत लो। लेकिन आगे जाकर यही जो था मेन हमारा जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति जिसे हम कहते हैं, यही यहाँ से शुरू हुई थी, इसका फर्स्ट पॉइंट ये लिया गया था, तो वो हम आगे की वर्कशीट में देखेंगे।
अब हम करते हैं बेटा इसकी क्वेश्चन आंसर। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, according to Majha Pravas why did sepoy ask Vishnu Bhatt and his uncle to return. क्यों कहा था उनको रिटर्न होने के लिए? तो यहाँ पे इसका आंसर दिया गया है बेटा, देखो यहाँ some sepoy on the way who told them they should not proceed on the journey because massive upheaval was going on the break out of 3 days. Sepoy said the English is determined to wipe out the religion of Hindu and Muslim. They had made a list of 84 rules and, and announced this a gathering of big kings and princes in Calcutta. तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बेटा फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। एक बार फिर बता देती हूँ, यहाँ से हो जाएगा बेटा फर्स्ट का आंसर, सम सिपोय यहाँ से लेके यहाँ तक फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। ठीक है, पूरा लिखना पड़ेगा कि क्यों हुआ था ना। तो अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए क्या है बेटा, who was Sitaram Pandey and who produce his right memories. किसने कहा था, कौन थे सीताराम पांडे? पहले तो हम ये देखते हैं। फर्स्ट था ये रहा Subedar Sitaram Pandey who was the retired in 1812 as a sepoy. यहाँ से लिख दीजिएगा बेटा, यहाँ से नहीं, देखते हैं दोबारा। सिपोय सीताराम, यहाँ से लिख दीजिएगा Subedar Sitaram Pandey a sepoy. Second question का in the Bengal native army and retired 1860। First तो यहाँ से लिख दीजिएगा, उसके बाद में यहाँ से on retirement he was prescribed by the commanding officer Norgate to write his memories. तो यहाँ से देखिए ये एक तो ये लाइन आ जाएगी बेटा, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पहले यहाँ से लिख दीजिएगा सुबह Subedar Pandey a sepoy in a Bengal native army and retired in 1860। उसके बाद यहाँ से लिखिए on retire he was produced by the commanding officer Norgate to write his memories. तो ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 2। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 3। देखिए क्या है question number 3, why were the Indian soldiers British army filled with distrusted. क्यों थे वो परेशान, उनको मन में पहले से ही मतलब गुस्सा क्यों था? जब उन्होंने अवध पर कब्जा कर लिया था ब्रिटिश ने, तब वो पहले से ही गुस्सा हो गए थे। तो यहाँ से हो जाएगा question number 3, by sneezing the Awadh filled with the mind of the sepoy was disturb and led them to the plot against the government. तो ये हो जाएगा आंसर नंबर 3 का। ठीक है, अब हम करते हैं answer number 4। Question number 4 देखते हैं, how could the memories help in the understanding history, elaborate. आप इसे बताइए कि जो हिस्ट्री को जो मेमोरीज होती हैं वो किस तरह से, जो मेमोरीज है वो किस तरह से हेल्प करती है। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो आंसर नंबर 4 देखिए, memories are very close to history and are a glimpse of the past. जो मेमोरीज होती है वो हिस्ट्री के बहुत क्लोज होती है और ग्लिम्प्स ऑफ द पास्ट मतलब पास्ट का क्या होती है, एक झलक दिखाई देती है। The person who wrote the memories show his feeling. जो पर्सन ये मेमोरीज लिखता है वो क्या होता है, उसकी फीलिंग उसमें नजर आती है। Memories are the evidence of history from which we come to know about history, जिसकी वजह से हम क्या जान सकते हैं, अपनी हिस्ट्री जान सकते हैं। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.